कि आज का टॉपिक है कि आपकी भाश्या आपको सफलता के तरफ या आसफलता के तरफ कैसी लेकर जा सकती है तो आए हमारी चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक यागर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग संभोन तथा वैसमुक्त अगनी हूं महाराष्ट्य में आकोला नागपुर पुने में हुआ हमारे होस्पितल से कभी सारे लोग हमें ओनलाइन कंसल्डेशन करते पूछते रहते हैं हमारे तरब कॉंसिलिंग के लिए आते रहते हैं यह वीडियो में डालता हूं उसमें भी काफी लोग उनके कॉमेंट्स डालते रहते हैं पूछते रहते सवाल उसमें से यह है कि हमारी भाषा का इस्तिमाल प्रयोग मेंने कैसा करना चाहिए और हमारी भ कपड़े की दुकान है उन्होंने छोड़ी दुकान दी उसमें अर्ण किया जो अर्ण किया उसमें रिइंवेस्ट किया और बड़ी दुकान कर लिया कुछ ऐसा खशन आगया कि एक रात में दुकान को आठ लगए जल मेरे तो पुरा पुरे जीवन की कमाई मैंने इसमें डाल दिया अब तो कुछ नहीं रहा मेरे इतने साल चले गए अब तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ यह व्यक्ति अपनी भाशा का प्रयोग अपने आपको डाउन करने में लगाता है अपने आपसे वो ऐसी बातचीत करता है अभी तो कुछ संभो नहीं अभी कुछ नहीं होगा मैं बरबाद हो गया दूसरा व्यक्ति जो है वोलता कि ठीक है जो हो गया हो गया अभी भगवान ने मुझे मौका दिया कि मेरी टैलेंट प्रू करने का अभी भगवान ने मुझे मौका दिया कि अभी मैं इससे भी उपर उठके आ सकता हूँ मेरी जिन्दगे में कुछ भी कर सकता हूँ जो हुआ है वो तो हुआ ही है और वो तुरंत दूसरे दिन अपने दुकान के सामने ही रस्ते पर अपना दुकान चालू कर देता है next day होता है जो हो गया हो गया तो उसकी भाशा जो है वो बोलती है कि नहीं मेरे लिए कुछ भी संबह है जो हो गया वो अतित में हुआ अभी मेरे सामने ही है कि अभी मैं क्या कर सकता हूँ तो अभी मेरा माल बेश सकता हूँ नए अमाल खरीट के वो भी जो था हो तो पूरा जल गया वो नए माल लाता है रस्ते पर दुकान डालता है और बेशना चालू कर देता है और दूसरा पहला जो था वो क्या करता है अभी बरबाद हो गया तो आपती के समय आपकी भाषा का इस्तेमाल आप कैसे करते हो वो language को कैसा बापरते हो आप अपने आप से क्या बातचीत करते हो और जब बात आप अपने आप से करेगे वो बातचीत डिसाइड करेंगे कि आपकी action कौन सी होगी क्योंकि ऐसा होने के बाद में negative thoughts तो आएंगे आएंगे वो तुरंट positive thoughts को replace करेंगे डिस्प्लेस करेंगे और negative thoughts इतने मतलब omnipotent हो जाएंगे इतने powerful हो जाएंगे कि आपको negative thoughts करने देंगे नहीं कुछ फिर आपका ये काम है कि उसको present होना करें negative thoughts है ये विचार आ रहे हैं ये विचारों से मुझे कुछ नहीं होने वाला फिर ये विचार आपको exam के समय आते होंगे कि मैं fail होंगा मेरे मुझे कम mark मिलेंगे असफलत आएंगी मेरा पूरा band बच जाएंगा धंदे के बार में negative thoughts होंगे relationship के बार में negative thoughts होंगे ये negative thoughts जब आते हैं और उससे जब आप प्रभावित हो जाते हो और negative thoughts आना मतलब आपने अपने आपसे बातचीत करना वो समयना कि वो मैं हूँ उससे प्रभावित होना और वहां से action लेना वैसा ना करते हुए जो भी है वो negative thoughts है उससे मैं प्रभावित होंगा ने वो जो मेरी भाशा है वो भाशा से मैं प्रभावित होंगा ने इसमें अभी मैं क्या कर सकता हूँ क्या संभव है मैं भी कौन सी एक्षन ले सकता हूँ मुझे करना क्या है अभी मैं कौन सी एक्षन लूँ कि वो एक्षन मेरे गोल के परती या गोल के तरफ मुझे लिकर जाएंगी वो एक्षन में करूँगा ऐसा भाषा का इस्तेमाल इदियाब करते है तो आप सफल होंगे और नहीं तो फिर आप असफल हो जाएगे मुझे इतना ही कहना है कि आप भाशा का इस्तेमाल ऐसा करो इतना अच्छा करो उसके प्रति प्रेसेंट हो जाओ कि आप हर कदम आपके जीवन में सफलता के तरफ बढ़ते जाएगे आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक करो और यह वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद थैंक यू बेरे मच